इस मॉड्यूल में हम जो टूल डेवलप कर लेते हैं उस टूल की Pilot Testing का कॉन्सेप्ट, उसकी अहमियत और उसके तरीक़ाकार पे बात करते हैं। जब हमने पिछले में मॉड्यूल में टूल फ्रेमवर्क देखा तो उसके सारे स्टेप्स मुकम्मल किए, तो हमने कहा कि उसके नतीजे में एक टूल बनता है जो फ़र्ज़ कर लीजिए क्वेश्चनेयर है या कोई ऑब्जर्वेशन शीट है, कोई इंटरव्यू स्केड्यूल है जो बन गया। अब ये टूल वाकई उसी तरह से बना, यानी मेरा क्लेम है कि ये वैलिड मैंने बनाने की कोशिश की है, मैंने इसको रिलायबल रखने के लिए तमाम प्रिकॉशंस ली हैं, लेकिन वाकई ऐसा हुआ या नहीं हुआ ये तो मुझे तभी पता चलेगा जब इस पे डाटा कलेक्ट किया जाएगा और फिर मैं उस डाटे का एनालिसिस करूँगा उन टेक्निक्स के साथ जो मैंने रिलायबिलिटी मेजर करने की आपको सिखाई या मैंने आपको वैलिडिटी इंश्योर करने की टेक्निक सिखाई, तो ही मैं यकीन से कह सकूँगा कि ये टूल कितना अपने करेक्टरिस्टिक्स में रिलायबल है या वैलिड है या अच्छा है। तो Pilot Testing बुनियादी तौर पे टूल को बेहतर बनाने का एक मैकेनिज़्म है, एक तरीक़ाकार है। जब आपका टूल बन चुका तो आप फिर उसके बाद उस टूल को एक स्मॉलर सैंपल पे जो कि अपनी उस पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता हो जिस पॉपुलेशन पे मैंने कल को ये टूल इस्तेमाल करना है। मिसाल के तौर पे टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस की हमने बात की थी फ्रेमवर्क में, तो आप देखिए कि मैंने टीचर्स पे इसका मतलब है ये टूल इस्तेमाल करना है। मैंने क्लासरूम फ़र्ज़ कर लें ऑब्जर्वेशन का कोई टूल बनाया था, तो मैंने उसको क्लासरूम में जाके देखना है और टीचर्स से डाटा कलेक्ट करना है। टीचर टीचिंग कर रहे होंगे तो मैं ऑब्जर्वेशन करूँगा। अब टीचर्स में बहुत सारी वैरायटी पाई जाती है, ज़्यादा क्वालिफाइड हैं, कम क्वालिफाइड हैं, ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं, कम एक्सपीरियंस्ड हैं, फीमेल टीचर्स हैं, मेल टीचर्स हैं, अर्बन स्कूलों में पढ़ाने वाले टीचर्स हैं, रूरल स्कूलों में पढ़ाने वाले टीचर्स हैं, प्राइमरी ग्रेड्स को पढ़ाने वाले टीचर्स हैं, एलिमेंट्री को पढ़ाने वाले हैं, सेकेंडरी को पढ़ाने वाले हैं। आप देखिए कितनी वैरायटी है टीचर्स में। अब अगर मैंने ये टूल उन तमाम टीचर्स पे इस्तेमाल करना है और डाटा कलेक्ट करना है, तो जब मैं पायलटिंग करूं तो मेरे सैंपल में इस तरह की हर जो मैंने एक आपको किस्म बताई या एक डिस्ट्रीब्यूशन बताई, हर तरह का टीचर उस सैंपल में नहीं होगा, तो मेरे लिए वो पायलटिंग बहुत अफादियत नहीं रखेगी। तो मैं बेशक एक छोटा सा सैंपल सिलेक्ट करता हूँ, लेकिन कोशिश करूँगा कि हर तरह के असातिज़ा उसमें शामिल हों और मैं उनकी क्लास में जाके अपने टूल से ऑब्जर्वेशन करूँ और फिर उसके डाटे को एनालाइज करके फ़ैसला करूँ कि मेरे टूल के कौन कौन से हिस्से ठीक परफॉर्म करते हैं।
इस बात को आपने ध्यान से याद रखना है कि मैं असातिज़ा की कारकर्दगी चेक नहीं कर रहा पायलटिंग में, मैं अपने टूल की करेक्टनेस को मेज़र कर रहा हूँ। तो डाटा लेने का मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं बाद में कोई रिपोर्ट जनरेट करूँगा जो बताएगी कि असातिज़ा कितनी अच्छी टीचिंग कर रहे थे। नहीं, पायलटिंग के डाटे से मैं ये एनालिसिस करूँगा कि मेरा कौन सा सवाल लोगों को समझ आया, मेरे कौन से सवाल पे ऑब्जर्वेशन जब मैंने की तो तमाम के तमाम असातिज़ा में से किसी पे भी उसका डाटा करेक्ट ना आया हो, या कोई ऐसी चीज़ ऑब्ज़र्व की जो सब क्लासेस में ही मौजूद थी। कुछ ऐसी मैंने स्टेटमेंट्स बनाई हुई हैं जो मेरे ऑब्जर्वर्स की समझ में ना आई हों। मैं अपने टूल में खामियां और खूबियां तलाश करने के लिए इस डाटे का एनालिसिस करता हूँ। मैं असातिज़ा की कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए डाटे का एनालिसिस नहीं करता। Pilot Testing में मकसद टूल की करेक्टरिस्टिक्स जो हैं उनको इंश्योर करना होता है और उसका तरीका कार, उसके स्टेप्स आपके सामने लिखे हुए हैं मैंने। आप देखिए कि आप पहले पार्टिसिपेंट्स सेलेक्ट करते हैं, जो मैंने अभी जिक्र किया कि जितनी उनमें वैरायटी है कोशिश करें कि वो तमाम वैरायटी आपके पायलटिंग के वक्त जो सैंपल आप लें उसमें वो कवर हो जाए। फिर आप टूल को एडमिनिस्टर करते हैं, डाटा आपके पास आ जाता है, उस डाटे को एनालाइज करते हैं, उस पर फिर आप फीडबैक बनाते हैं। फीडबैक जो है वो किसके लिए है? रिसर्चर के लिए है कि वो अपने टूल को बेहतर बना सके। Feedback is not about teachers, feedback is not about effectiveness of teachers. Feedback किसके बारे में है? कि टूल के करेक्टरिस्टिक्स आपके ठीक हैं या नहीं है। और फिर आप उसी डाटे को इस्तेमाल करते हुए उसकी रिलायबिलिटी निकालते हैं, उस डाटे से वैलिडिटी निकालते हैं। इसमें जो आ, फिर आगे वाले स्टेप्स में बाद में बताता हूँ, लेकिन पहले एक बात ये देखिए कि कितना सैंपल बनाना होना चाहिए मेरे पास। पायलटिंग के लिए तो काफ़ी होता है। बहुत सारे लोगों ने राय दी अपनी अपनी, लेकिन जो मुझे सबसे बेहतर लगा वो बात ये थी कि आपके टूल में जितनी स्टेटमेंट्स हैं आप उन उन स्टेटमेंट में हर स्टेटमेंट के अगेंस्ट पाँच लोग ले लीजिए। मसलन मैंने एक क्वेश्चनर बनाया था जिसमें बीस स्टेटमेंट थी, तो मुझे सौ लोगों से डाटा लेना चाहिए और सौ लोगों में वो तमाम लोग शामिल हों, जैसे ज़्यादा qualified, less qualified, male teacher, female teacher, urban rural teacher, primary school के टीचर, एलिमेंट्री के टीचर, हाई के टीचर, जितनी वेरिएशंस मैंने बताई वो तमाम तरह के टीचर शामिल हों और कम अज़ कम सौ टीचर हों अगर मेरे क्वेश्चनर में बीस सवाल है। अगर तीस सवाल है तो तीस को पाँच से ज़रब दे लीजिए, इतने लोगों से कम अज़ कम डाटा लेना होगा हमें, तब वो पायलटिंग हो पाएगी। ये तरीका कि मैं टूल बनाऊंगा और दस लोगों पे पायलट कर लूँगा तो उसके डाटे से आप ये फ़ैसले नहीं कर सकेंगे जो टूल इम्प्रूवमेंट के लिए चाहिए। तो ये एक बॉटम लाइन नंबर था। जब मैंने उसका एनालिसिस कर लिया डाटा कलेक्ट करके रिलायबिलिटी वैलिडिटी निकाल ली, तो जो उसमें से खामियां मुझे नज़र आएँ मैं अपने टूल को रिवाइज़ करूँगा, या तो उन चीज़ों को निकाल दूँगा जिनमें खामी थी, या फिर उनको रिपीट करूँगा, रिवाइज़ कर दूँगा, उनको बेहतर बना दूँगा। और जब भी आप बेहतर बनाएंगे तो फिर आपको दोबारा से पायलट करना पड़ेगा। अगर आपने निकाल दिया तो ठीक हो गया, लेकिन अगर आपने उस स्टेटमेंट को रिवाइज़ किया है तो फिर रिवाइज स्टेटमेंट की दोबारा से आपको रिलायबिलिटी वैलिडिटी निकालने के लिए फिर यही डाटा चाहिए होगा। तो इसका आसान तरीका क्या है? देखिए ये बड़ा मुश्किल काम है कि मैं बार बार पायलटिंग करूं। तो हम अमूमन ये करते हैं कि पायलटिंग के वक्त आप जितनी स्टेटमेंट्स बनाई थी उनकी ऑल्टरनेट स्टेटमेंट्स बनाते हैं, ताकि जब बाद में कोई डिस्कार्ड करनी पड़े तो आपके पास कोई वैलिडिटी का इशू पैदा ना हो। तो आप जो स्टेटमेंट्स ठीक नहीं है उनको निकाल दीजिएगा, क्योंकि आपके पास उनकी ऑल्टरनेट स्टेटमेंट्स पहले से मौजूद हैं। इसी तरह जब मुझे पायलटिंग करने लगूंगा तो सौ लोगों की ज़रूरत थी, तो मैं कोशिश करूंगा यार दो सौ लोगों से डाटा ले लूं, क्योंकि एक गो में डाटा लेना उतना मुश्किल नहीं है, मैं ले लूँगा। जो लोग ठीक रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे होंगे, खाली छोड़ रहे होंगे, या उनके उनके रिस्पॉन्स में पैटर्न्स होंगे, तो मैं ताकि उनका डाटा एलिमिनेट कर दूं, ना कि मुझे दोबारा जाके वो डाटा पूरा करना पड़े। तो इसलिए आप पायलटिंग के वक्त पहले से इस तरह के मेजर्स ले लेते हैं और फिर उन उन ऑब्जर्वेशंस को जो एनालिसिस से आई रिकॉर्ड करते हैं, उस रिकॉर्डेड के बुनियाद पे टूल को रिवाइज़ करते हैं और रिवाइज टूल जो होता है वो आपका फिर रिलायबल और वैलिड टूल होगा। ये पायलटिंग का प्रोसेस है जो आपके टूल को रिफ़ाइन करता है। इसको बारहा मैंने कहा और फिर रिपीट करता हूँ कि पायलटिंग आपके टूल की रिफाइनमेंट का मैकेनिज़्म है, पायलटिंग आपकी रिसर्च के कंस्ट्रक्ट का डाटा जनरेट करने का तरीक़ाकार नहीं है। और ये काम आप लार्जर डाटा कलेक्शन से पहले टूल की डेवलपमेंट के वक्त ये मुकम्मल करते हैं।